Hello dear students, welcome to my GK class. Today we are going to learn about clothes. What is the spelling of clothes? C-L-O-T-H-E-S Clothes means क्या होता है? कपड़ा होता है, वस्त्र बोलते हैं जिसको होसाख बोलते हैं, जिसे हम लोग पहनते हैं, जिसको हम लोग पहन के यूज करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्लोच कहते हैं. आपको क्लोच तो पहनना ही होगा. क्लोच protect us from heat, rain and cold and it also cover our body. क्लोट्स है वो हमें धूप से बचाता है बारी से बचाता है ठंड से बचाता है तो उसी लिए हम लोग क्लोट्स पैनते हैं और वो हमारे बॉड़ी को कवर भी करता है चलिए तो सबसे पहले हम लोग बुक्स में जो क्लोट्स होते हैं उसको एक बार learn करेंगे उसके बाद हम लोग ये सारे clothes पढ़ेंगे okay children first चरिए clothes सबसे पहले क्या है shirt this is a shirt then trousers इसे हम लोग क्या कहते है trousers what is this blazer इसे हम लोग क्या कहते है blazer आप लोग स्कूल जाएंगे जब ठंड पढ़ेगी तो उसके उपर, sweater के उपर हम लोग क्या पहनते है, coat पहनते है तो उसी को हम लोग क्या कहते है blazer, shoes जूते, आप लोग पहनते ही है socks मुझे भी पहनते है, ठंड में भी पहनते है इसको और सूस के साथ भी पहनते है jacket, vest ये क्या है, ये गंजी है, जिसे हम लोग शर्ट के अंदर पहनते है अंडर वियर है this is skirt belt frock, t-shirt sweater these are all clothes इसे हम लोग पहनते है है ना skirt भी है, jacket थंड में पहनते है frock, girls लोग frock skirt पहनती है, t-shirt भी है boys लोग t-shirts पहनते है, shorts पहनते है, sweater हम लोग ठंड में पहनते है, sweater, jacket blazer, सब हम लोग जब हमें ठंड लगती है, तब पहनते है तो आज हम लोग को इन में से कुछ words कुछ जो names है, वो names हम लोग को अच्छी तरह से याद करना है सबसे पहले क्या है, shirt how do we learn s-h-i-r-t shirt, shirt कौन पहनते है boys लोग पहनते है इसको अच्छी तरह से याद करना है ये क्या है, frock f-r-o-c-k frock, frock कौन पहनते है girls लोग पहनते है now this is shorts s-h-o-r-t-s shorts, shorts means half pant जैसे होता है, इसे हम लोग shorts कहते है full pant को हम लोग trousers कहते है, ये क्या है shoes, आपके पास होगा shoes, s-h-o-e-s shoes, और shoes हम लोग किस के साथ पहनते है हमेशा, socks के साथ पहनते है, तो moja, socks means क्या होता है, moja how do we learn s-o-c-k-s socks, socks means क्या हो गया moja, now what is this, ये क्या है, बताइए तो आप लोग ठंड में पहनते है sweater, how do we learn s-w-e-a-t-e-r sweater, woolen clothes है ये क्या हो गया, woolen clothes हम लोग जो चीज हम लोग ठंड में पहनते है तो उसको हम लोग woolen clothes बोलते है, jacket jacket भी हम लोग ठंड में पहनते है how do we learn j-a-c-k-e-t jacket, repeat again j-a-c-k-e-t jacket, now read again, clothes shirt, frock, shorts, shoes, socks, sweater, jacket j-a-c-k-e-t, jacket आपको ये पूरा names पढ़ लेना है shirt, frock, shorts, shoes, socks, sweater, jacket और आज आपको two names ही याद करना है वो क्या two names है shirt and shorts आपको ये two names अच्छी तरह से आज याद करना है s-h-i-r-t, shirt s-h-o-r-t-s, shorts shirt and shorts ये two names अच्छी तरह से याद किजेगा और हम लोग क्या करेंगे poem on clothes एक poem गाएंगे अभी अच्छी तरह से इसका प्रैक्टिस करेंगे चलिए मेरे साथ बोलिए shirt and trousers frock and skirt shirts and trousers frock and skirt sweater and jacket shoes and socks sweater and jacket shoes and socks these are the clothes these are the clothes loved by all thank you shirt भी पहनते है trousers भी पहनते है boys लोग फिर girls लोग frock and skirt यूज़ करती है फिर हम लोग woolen clothes भी पहनते है sweater and jacket और shoes and socks भी पहनते है और ये सारे क्या है दीजार्दा clothes और loved by all ये clothes हमें सबको इस clothes से हमें प्यार है चलिए फिर से clothes shirt and trousers frock and skirt sweater and jacket shoes and socks these are the clothes loved by all thank you चलिए आप ये पोएम अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा ठीक है? बाई बाई थैंक ये चलिए बाई बाई बाई